दोस्तों लग रहा है एलजी ने अपनी LG G8X की सक्सेस को कुछ ज़्यादा ही मतलब ले लिया, उन्होंने अपने सर पे चढ़ा लिया कि अब उन्होंने अपने दो नए फ़ोन्स को लॉन्च कर दिया इसी हफ्ते, मतलब आज ही के दिन दो नए फ़ोन है, LG Velvet और LG Wing। अब ये दो फ़ोन जिस टाइप से लॉन्च हुए, जो फीचर्स मिल रहे हैं, जो पैकेज मिल रहा है, वो कंप्लीटली अपोजिट है। और LG G8X के साथ जो एक बार जो कांड वो कर चुके हैं ना, जिसे मतलब मैं कांड ही कहूँगी या जो भी कह ले, वो सारी चीज़ें रिपीट करने की कोशिश तो कर रहे हैं लेकिन वो कर नहीं सकते। मतलब उन्हें लग रहा था कि जैसे LG G8X को ज़्यादा बेच दिया उसकी सक्सेस पे कैश इन करेंगे LG Velvet और LG Wing को डाल के। यार कहानी पूरी की पूरी उल्टी हो गई, मतलब हालत बदल गए, जज्बात बदल गए, माहौल बदल गया। तो चलिए आज इस वीडियो में इसी के बारे में बात करते हैं। और वीडियो अगर आप लोगों को पसंद आ रहा हो तो लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। 5 लाख सब्सक्राइबर जल्दी कर रहे हैं, थोड़े से पीछे हम। सबसे पहले बात करते हैं LG Velvet को लेके। LG Velvet एक ऐसा फोन है जो मतलब कांस्टेंट है ही नहीं, मतलब कंट्रीज टू कंट्री उसके वेरिएशन डिपेंड करते हैं। मतलब कि कुछ जगह LG Velvet का 5G version होता है, इसमें स्नैपड्रैगन 765G का प्रोसेसर है, लेकिन इंडिया में जो मॉडल होता है वो है 4G model. और पता है उसमें प्रोसेसर कौन सा देखने को मिल रहा है? वो है स्नैपड्रैगन 845। अब स्नैपड्रैगन 845 आप लोग को मालूम है 2018 में OnePlus 660, Poco F1 में देखने को मिला था। और उन सब फोन्स की कीमत कितनी थी और पता है LG Velvet की कीमत कितनी? वो है 36,990। वो भी मैं डुअल स्क्रीन एसेसरी की बात नहीं कर रहा, मतलब इसके साथ डुअल स्क्रीन एसेसरी आता है, अगर वो लेते हो तो फोन की कीमत पचास हज़ार रुपये पहुंच जाती है। और वो बिल्कुल वैसे ही एक्सेसरी है जैसा आपको LG G8X के साथ देखने को मिला था, उसके अंदर आप LG Velvet को रख सकते हो। खैर LG Velvet की बात करें, हार्डवेयर स्पेसिफिकेशन वाइज इतना ज़्यादा मजा नहीं आया। मतलब 6.8 इंच का 60 हर्ट्ज का एक OLED screen देखने को मिलती है यहाँ पे आपको। स्नैपड्रैगन 845 है, सिर्फ सिक्स जीबी रैम है, वन ट्वेंटी एट जीबी storage है और पीछे की तरफ ट्रिपल कैमरा सेटअप है। 14 मेगापिक्सल का मेन कैमरा, 16 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड, फिर एक डेप्थ सेंसर देखने को मिलता है। यहाँ पे आपको 4300 mAh की battery, fast charging, wireless charging देखने को मिलती है, डस्ट एंड वाटर रेसिस्टेंट भी देखने को मिलता है और ओवरऑल प्रोटेक्शन थोड़ी सी बेटर देखने को मिलती है। और ओवरऑल अगर इस फोन को देखूं ना तो इस फोन का जो डिजाइन है ना काफी हद तक थोड़ा सा प्रीमियम लुक एंड फील देता है। That's it. यानी कि फोन जो है ना वो सिर्फ लुक्स के अंदर उसे एस्टेब्लिश करने की कोशिश करी गई है। यहाँ पे ओप्पो और वीवो वाला गेम खेल रहे हैं कि एलजी ने एक ऐसा फोन बनाया कि जो ऑन पेपर इतना अच्छा ना लगे, लेकिन जब कोई इसे हाथ में पकड़े तो देखने में अच्छा लगे। और देखने में नो डाउट LG Velvet है वो देखने में काफी ज्यादा अच्छा लगता है, लेकिन इतना ज्यादा भी अच्छा नहीं कि उसके लिए इतना ज्यादा पैसा खर्चा किया जाए, क्योंकि मार्केट में इससे अच्छे दिखने वाले फोन इससे कम प्राइस में मिलते हैं। ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम है एलजी के साथ। और अगली चीज ये भी है कि LG Velvet काफी आउटडेटेड हार्डवेयर के साथ आता है। अब मैं ये नहीं कह रहा स्नैपड्रैगन 845 पुराना चिपसेट है, लेकिन आपको ये भी ध्यान रखना चाहिए कि वो 2 साल पहले रिलीज हुआ था और 2 साल पुराना अगर आप चिपसेट दे रहे हो तो डेफिनेटली अगर वो फ्लैगशिप था तो मेरी नज़र में मैं मतलब वन प्लस सिक्सटी को भी देखा, वो काफ़ी अच्छे तरीके से काम कर रहा है। लेकिन स्नैपड्रैगन 845 की जगह स्नैपड्रैगन 855, 855 प्लस होता, उसे मैं ज़्यादा अप्रिशिएट करता, सोचता कि चलो एक अच्छा प्रोसेसर दिया है जो कि एक अच्छी चीज़ है, लेकिन 845 थोड़ा सा आउटडेटेड लगता है और इसका इंपैक्ट ये पड़ता है कि आपको लंबे समय तक जो सॉफ्टवेयर अपडेट होती है ना वो देखने में दिक्कत हो सकती है, क्योंकि जो कंपेटिबिलिटी होती है और सॉफ्टवेयर अपग्रेड की वो चली जाती है। ऑल इन ऑल बात की जाए तो यहाँ पे डिज़ाइन और लुक्स को खेला गया है। प्राइसिंग के हिसाब से मुझे वो चीज़ें ना मतलब इतना ज़्यादा पसंद नहीं है, मतलब ऑफलाइन ले लूँ चाहे ऑनलाइन ले लूँ इसमें इतना ज़्यादा मज़ा नहीं आता। इसके बाद बारी आती है LG Wing की। अब LG Wing थोड़ा सा अजीब फ़ोन है क्योंकि इसमें स्नैपड्रैगन 765G processor देखने को मिलता है, लेकिन इस फ़ोन की जो कीमत है वो है 69,990। अब आप लोग को इस फ़ोन के बारे में मालूम है, इसमें दो डिस्प्ले देखने को मिलते हैं, स्लाइड होके मतलब कि उल्टा होके खुल जाता है, मतलब स्विल डिस्प्ले देखने को मिलता है, इसके अंदर रोटेट हो जाता है डिस्प्ले, काफ़ी अच्छी चीज़ है। इस टाइप का कंसेप्ट हमने पास में देख चुके हैं। और ओवरऑल बात करें इस फोन का जो हाईलाइटिंग फीचर है ना, एक तो उसका डिस्प्ले कि इसके अंदर आपको स्विल हो जाता है डिस्प्ले और नीचे की तरफ एक छोटा डिस्प्ले देखने को मिलता है। और तीसरी चीज़ इसका कैमरा, इस फोन में 64 मेगापिक्सल का मेन कैमरा है OIS वाला, एक 12 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड और एक 13 मेगापिक्सल का एक और अल्ट्रा वाइड सेंसर है। अब दो दो अल्ट्रा वाइड देने का मतलब ये कि जब स्विल मोड में आप इसे ओपन करोगे तो यहाँ पे आप गिम्बल स्टेबलाइजेशन का यूज़ कर सकते हो। अब गिम्बल स्टेबलाइजेशन नाम से आप वीवो X50 Pro के साथ कंफ्यूज मत होना, X50 Pro में फिजिकल गिम्बल लगा था जिसके अंदर एक डेडिकेटेड मोटर थी जो कि ऊपर नीचे होता था और उसका वो इतना ज़्यादा चार्ज कर रहे थे। यहाँ पे जो गिम्बल मैकेनिज्म है ना, ये बेसिकली सॉफ्टवेयर बेस्ड है, ये अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस का यूज़ करेगा, EIS का इंप्लीमेंटेशन है, कोई हार्डवेयर फीचर दे नहीं रखा, मतलब सॉफ्टवेयर के रूप में उन्होंने इंप्लीमेंट करने की कोशिश करी काफ़ी ज़्यादा चीज़ें। और LG देखा जाए तो हमेशा से इस टाइप की चीज़ें करती रहती है, यानी कि बात की जाए तो दुनिया के पहले मॉडुलर फोन की LG G5, वहाँ पे उन्होंने काम किया था। LG V series का अगर आप लोगों ने फ़ोन देखा तो वहाँ पे आपको एक छोटा सा डिस्प्ले भी देखने को मिलता था। अगर हम बात करें LG G8X के तो उसे डुअल स्क्रीन के कंसेप्ट को लाया तो फोल्डेबल फोन को थोड़ा सा प्रैक्टिकल बनाने की कोशिश करी थी वहाँ पे। और LG Wing देखो यार, पहली बार स्विल मतलब स्मार्टफोन के अंदर इस टाइप का रोटेटिंग डिस्प्ले वाली चीज़ आपको देखने को मिल रही है। इससे पहले नॉर्मल जो फीचर फोन आते थे ना, इवन LG की बात करें तो उसके अंदर भी वो चीज़ देखने को मिली थी। एक काफ़ी अच्छा एग्जाम्पल है आयरन मैन 1 में टोनी स्टार्क के पास भी LG का फोन था जो कि स्विरल होता था। काफ़ी हद तक चीज़ें याद आती है ना आपको, जी हाँ, तो इस टाइप की चीज़ें देखने को मिलती हैं यार। और ओवरऑल बात करें तो इस टाइप की टेक्नोलॉजी बनाने में ओवरऑल मतलब मैं सच बताना चाहूँगा कि अगर आप कोई भी कंपनी अगर इस टाइप की अगर इंजीनियरिंग परफॉर्म करती है ना, एक अच्छी चीज़ है। लेकिन यहाँ पे लग रहा है कि यहाँ पे थोड़ी सी ओवर इंजीनियरिंग हो गई है, क्योंकि यहाँ पे देखा तो पॉपअप कैमरा भी देखने को मिल रहा है, ऑलरेडी स्विरल मैकेनिज्म देखने को मिल रहा है। अब मूविंग पार्ट्स होते यानी आप कितना भी टेस्ट कर लो लेकिन लॉन्ग टर्म के लिए इतने ज़्यादा रिलायबल नहीं होते। यही एक रीज़न है कि पॉपअप कैमरा सुनने में देखने में काफ़ी अच्छी चीज़ लगता है, लेकिन इतना बड़ा प्रैक्टिकल नहीं है कि आज के समय में आपको जो फ़ोन्स होते हैं कितने देखने को मिलते हैं, इसमें आपको पॉपअप कैमरा देखने को मिलता है। धीरे धीरे ये चीज़ है ना, एक छोटे टाइम के लिए इसका ट्रेंड आता है, जाती जाती है, और वैसे ही यहाँ पर है। देखा जाए तो ऑब्वियसली यहाँ पे इन्होंने काफ़ी ज़्यादा आर एन डी करी होगी, इस चीज़ को स्मूथ बनाने की कोशिश करी होगी, लेकिन मेन बात आती है आखिर इसका प्रैक्टिकल पर्सपेक्टिव क्या है।
दो चीज़ों से मतलब आपको सामने की आंखों की तरफ दो डिस्प्ले देखने को मिल रहे हैं, एक साथ आप दो एप्लीकेशन चला सकते हो, डेट सेट। एक एप्लीकेशन ऊपर खोली उसके कुछ कंट्रोल्स आप नीचे यूज़ कर सकते हो, लेकिन सॉफ्टवेयर ऑप्टिमाइजेशन बाकी ऐप्स किस तरीके से डिजाइन की जाएंगी, क्योंकि मार्केट में इकलौता फोन है और इसके लिए ऐप्स क्या लोग इस तरीके से डिजाइन करेंगे। चलिए ऐप्स की बात छोड़ो, कि सत्तर हज़ार रुपये आप पे करोगे सिर्फ इस मैकेनिज्म वाले फ़ोन के लिए, जो कि इतना बड़ा सेंस वाली बात बनती नहीं है। मेरे को लग रहा है एलजी को यहाँ पे क्या करना चाहिए, इस तरीके के जो अजीबो गरीब कंसेप्ट है इन्हें मतलब लाना चाहिए, भले वो लेकर आती रहे, लेकिन इसके चक्कर में थोड़े अच्छे फोन्स भी बनाए जिन्हें लोग मार्केट में खरीदना पसंद करें, इवन रिकमेंड करना भी पसंद करें। पिछले साल एलजी की डब्ल्यू सीरीज उन्होंने कमबैक करने की कोशिश करी थी, वो मार्केट में इतना नहीं चले। विंग और वेलवेट के साथ भी कोशिश कर रहे हैं, मेरे को लग रहा है वेलवेट को लेके तो सेम ऑफलाइन वाली स्ट्रेटेजी अपना रहे हो। सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये कि ये इंडिया स्पेसिफिक डिजाइन नहीं किए गए दोनों फोन। दोनों फोन जो है ना वो बाहर पहले दूसरी कंट्रीज में लॉन्च किए गए थे और उसके बाद काफी लंबे समय के बाद इंडिया में आ रहे हैं। और ओवरऑल बात करें, जब बाहर के हिसाब से डिजाइन हुए थे फोन, जब इंडिया में आ रहे तो कीमत ज्यादा है, तो लग रहा नहीं इन्हें लोग खरीदना ज्यादा पसंद करेंगे, क्योंकि इंडिया में जो लोग हैं ना वो थोड़े प्राइस सेंसिटिव है। इवन अगर ओप्पो वीवो की भी बात करें ना तो बाहर जो फोन जितने भी लॉन्च होते हैं ना वो सारे इंडिया में नहीं लाते, वो केयरफुल तरीके से इंडिया में अगर फोन लाते हैं तो उसमें काफ़ी सारी ट्वीकिंग वगैरह करते हैं। इवन Xiaomi की बात करें तो उन्हें बस समझ में आया कि इंडिया के हिसाब से उन्हें काफ़ी सारी चीज़ें कस्टमाइज करनी पड़ेंगी और उसके बाद ये फ़ोन चलेगा। काफ़ी अच्छा एग्जाम्पल है पोको एक्स थ्री का। बाहर पोको एक्स थ्री का एन एफ सी वर्जन लॉन्च हुआ था, इंडिया में जो पोको एक्स थ्री लॉन्च उसमें आपको बड़ी बैटरी देखने को मिलती है, एन एफ सी देखने को नहीं मिलता। कुछ चेंजेस उन्होंने करने पड़ते हैं। सिमिलरली यहाँ पर भी देखा जाए तो उन्हें कुछ चेंजेस या कुछ मॉडिफिकेशन वगैरह करने थे जो कि इंडियन ऑडियंस को पसंद आए, या फिर कुछ ऐसे चेंजेस करने थे जिससे इंडिया में अगर ये फ़ोन को बेचे तो उसकी कीमत कम हो जाए। डेफिनेटली फ़ोन्स को देख के तो ऐसा लग रहा है जो फ़ोन से बाहर किसी कंट्री में बने होंगे और इंडिया में इन्हें इंपोर्ट करके लाया जा रहा है। सिमिलरली LG G8X के साथ भी सिमिलर केस था, वो भी काफ़ी अजीबो टाइप का फ़ोन था, उसको भी डुअल स्क्रीन के कंसेप्ट को वो लेकर आया था, लेकिन काफ़ी महंगा था और जब वो फ़ोन लॉन्च हुआ था तब उसे किसी ने पसंद नहीं किया था। लेकिन जब LG G8X की सेल होती है बीस हज़ार रुपये में, तब हर कोई उसकी बात करता है, हर कोई उस फ़ोन को लेना चाहता है, क्योंकि देखा तो बीस हज़ार के प्राइस पॉइंट पे उसको काफ़ी अच्छी वैल्यू फॉर मनी मिल रही है। वही चीज़ यहाँ पे इन फ़ोन से मिसिंग है। अब बस मैं तो आप लोगों से यही कह सकता हूँ, अगर किसी को ये फ़ोन पसंद है स्पेशली LG Wing, अगली FLipkart की बिग बिलियन डेज का वेट कर लो, क्या पता बीस इक्कीस हज़ार में मिल जाए। अभी के समय में सत्तर हज़ार के हिसाब से यार क्या बोलूँ यार, मतलब कोई धमाकेदार चीज़ लगी नहीं। मतलब कंसेप्ट अच्छा है, उसकी कीमत काफ़ी ज़्यादा है, लेकिन लगता नहीं कि इतनी, इस टेक्नोलॉजी के लिए कोई इतना ज़्यादा पैसा खर्चा करना पसंद करेगा। ऑब्वियसली लॉन्ग टर्म में ड्यूरेबिलिटी वाले भी क्वेश्चंस है, और अच्छा लगता है कि कंपनीज जो है वो इस टाइप के थोड़े काम कर रही हैं आने वाले समय में, और फ़ोन को थोड़ा बोरिंग ना लगे तो अलग-अलग चीज़ें बना रही हैं। लेकिन सिर्फ इस चीज़ के लिए फ़ोन लेना, मतलब इतना महंगा फ़ोन लेना, वो एक समझदारी भरा फैसला नहीं है। मतलब मेरे हिसाब से मेरे को ये चीज़ लगती है, और मेरे को लगता है कि ऐसी टाइप की चीज़ें कंपनीज़ को करनी चाहिए, लेकिन इसको छोड़ के कंपनीज़ को कुछ ऐसे प्रोडक्ट्स भी निकालने चाहिए जो कि मार्केट में चले और लोगों को पसंद आए, तभी हम एलजी का जो कमबैक हो रहा है ना उसके बारे में बात कर सकते हैं। वैसे इसके बारे में मैं एक और वीडियो बनाता हूँ कि किस तरीके से एलजी कमबैक करने की कोशिश कर रही हो, क्या गलती कर रही है, तो वेल उस वीडियो को मिस नहीं करना चाहते तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, एक दो दिन में वो वीडियो भी आपको देखने को मिलेगा। और अगर ये वीडियो अगर पसंद आ रहा है तो उसे लाइक करो, शेयर करो अपने दोस्त के साथ। Thank you आपको वीडियो देखने के लिए। मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Good bye.